मूवी की कहानी के स्टार्ट में हमें एलुलोसिया स्पेन और टी नाम की 92 के बारे में बताया जाता है, जहां पर Apple of Eden के लिए दो बहुत बड़ी एसोसिएशन की फाइट चल रही होती है। उनमें Assassin Creed और Templars के दरमियान में बरसों से फाइट चली आ रही थी। Templars का इसका ये मानना था कि इससे इंसान की नाफरमानी और डिसओबीडियंस का बीच है। Apple of Eden को जो भी पालेगा और इसके सभी प्रॉब्लम्स को सोल्व करेगा, वही आदमी इंसानों की सोच पर काबू पा सकेगा। यहाँ पर Apple of Eden को हासिल करना इतना भी आसान नहीं था, क्योंकि Apple of Eden की दो खालिक कोई और नहीं Assassins कर रहे थे। और इसके बाद मूवी के स्टार्ट में हम पेंशन स्पेन में असासिन स्टूडेंट को देखते हैं, जो वहाँ पर अपने नए मेंबर्स को Apple of Eden की रखवाली के लिए कसम दिलवा रहे हैं। और असासिन की लाइफ का मेन पर्पस यही था कि Apple of Eden की हिफाजत करना, इसके लिए वो लोग अपनी जान की भी परवाह नहीं करेंगे। इसके बाद हम 1986 में आते हैं, जहां पर हमें एक छोटा बच्चा दिखाया जाता है। जब ये कैलिस नाम का बच्चा अपने घर वापस आता है तो, तो वही देखता है कि उसके फादर जो कि जोसेफ ने उसकी मदर को मार दिया और उसके फादर अपने बेटे को वहां से भागने का बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत जल्दी Templars फाउंडेशन की कार आने वाली थी। और यहीं पर हम गर्ल के फादर के हाथ में असासिन के सिग्नेचर प्लेट को देखते हैं और यहाँ पर ही हमें पता चलता है कि कैल्किन की फैमिली भी असासिन ब्रदरहुड से बिलोंग करती है। इसके बाद कहानी को 2016 में फॉरवर्ड कर दिया जाता है, जहां पर हमें दिखाया जाता है कि काल को मर्डर के जुर्म में अरेस्ट कर लिया गया था और यहां पर इसको मौत की सज़ा सुनाई जाती है और उसको मौत यहाँ पर सर कर इंजेक्ट किया करके दी जाएगी। यहाँ कल को सिर्फ बेहोश किया जाता है और जब वो होश में आता है तो वो खुद को एक research lab में पाता है, जहाँ पर Dr.Sophia रायकिन उसे मिलती है। यहाँ पर Dr.Sophia टेम्पलर फाउंडेशन की हेड है और यहाँ पर वो Cal बांधने की कोशिश करता है तो वो ये देखता है कि ये तो बहुत बड़ी फैसिलिटीज है। Dr.Sophia कल को बताती है कि वो दुनिया की नज़रों के सामने अब मर चुका है, लोगों की भलाई के लिए और वॉलेंस को मिटाने के लिए। वो लोग Apple of Eden को ढूंढ रहे हैं और यहाँ पर उनको Cal की हेल्प चाहिए Apple of Eden को ढूंढने के लिए, क्योंकि यहाँ पर Cal ही था जो असासिन से बिलोंग करता था। और वो बताते हैं कि Apple of Eden को लास्ट बार Aguilar नाम के असासिन के पास देखा गया था। इसके बाद Dr.Sophia Cal को यहाँ पर एक मशीन से कनेक्ट करती हैं और इस मशीन की मदद से वो अपने पूर्वजों की यादों को असेस कर पाएगा। उस मशीन की मदद से Cal के डीएनए में से वो डी नाइन्टी टू के एक्यूलर के असासिन को फाइंड करते हैं। Dr.Sophia यहाँ पर उसे बताती हैं कि एक्यूलर असासिन के डीएनए में लिखा हुआ है। Cal को उस टाइम के लिए उन सब चीज़ों को देख सकेगा और महसूस कर सकेगा जो कि जिमने एक्यूलर में अपने टाइम में सुनी थी या महसूस किया था, मगर वो किसी भी चीज़ को चेंज नहीं कर पाएगा। यहाँ पर वो लोग पास्ट को चेंज नहीं कर पा सकते।
और यहाँ पर हम देखते हैं कि असलियत में कैल ही एक्लियर का वंश था और कैल यहाँ पर एक्लियर की मेमोरी में जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ी जंग छिड़ी हुई है और हर तरफ क्योस ही क्योस है। Templars की पूरी फौज ने सुल्तान मोहम्मद जो उसके किंग थे उनके महल पर हमला कर दिया और सुल्तान के बेटे को भी ढूंढ लिया है और वो अब उसको कैद करके वहाँ से ले जा रहे होते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर उस बच्चे को बचाने के लिए असासिन की टीम आ जाती है और यहाँ पर Assassins की फाइट Templars से होती है। असासिन Templars पर हावी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी Templars वहाँ से सुल्तान के बेटे को ले जाते हैं, लेकिन असासिन वहाँ ये कोशिश ना आ, काम कर देते हैं। अब ये लोग आगे बढ़ रहे होते हैं, तभी हम प्रेजेंट में देखते हैं जहाँ पर कैल की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और उस मशीन से कैल को कनेक्ट किया गया था, animus से वापस बुला लिया जाता है। Dr.Sophia अपने फादर से बात करती हैं और उनको बताती हैं कि वो लोग Apple of Eden के बहुत ज़्यादा करीब हैं, क्योंकि फाइनली इन लोगों ने एक्लियर केनियर से उसकी मेमोरी से निकाल लिया था। जब यहाँ पर Dr.Sophia के फादर एलन के ये सुनते हैं तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। अब यहाँ पर Dr.Sophia के फादर एक लेडी से मिलते हैं जो कि टेम्पलर फाउंडेशन की हेड होती है। वो लेडी यहाँ पर Dr.Sophia के फादर एलन को Apple of Eden के इतने ज़्यादा करीब पहुँचने पर कंग्रेचुलेट करती है, लेकिन साथ ही साथ वो लेडी एलन को इस बात पर भी कंफर्म करती है कि उन्हें जल्द ही Apple of Eden को ढूंढना होगा और नहीं तो Templar उनके इस रिसर्च को बंद करवा देंगे। वहीं पर दूसरी तरफ हम देखते हैं कैल अब फाइनली जाग गया था। Dr.Sophia उसके सेल में कैल से मिलने आई थी। वो उससे मारने की कोशिश करता है, लेकिन Dr.Sophia Cal को कन्विंस कर लेती हैं और उसको उसके मरी हुई मदर के बारे में याद दिलवाती हैं। कैल उससे पूछता है कि तुम मेरे बारे में इतना ज़्यादा सब कुछ कैसे जानती हो। यहाँ पर Dr.Sophia Cal को बताती हैं कि जब उसको अरेस्ट किया गया था तब उन लोगों ने उसके डीएनए को एक्लियर से मैच किया था और यहाँ पर ये लोग कंफर्म हो गए थे कि Apple of Eden तक इन लोगों को पहले ही पहुँचा जाता है। वो उसको ये भी बताती है कि उसके फादर एक असासन थे जिन्होंने उसकी मदर को मार दिया था और अगर किसी तरह कैल इन लोगों को Apple of Eden तक पहुंचा दे तो ये लोग वायरस को humanity से पूरी तरह से मिटा दे, जिसके बाद ह्यूमन फाइनली आराम से रह सकेंगे। अब कैल जब यहाँ पर सेल में घूम रहा होता है तो वहाँ पर वो अपने जैसे और भी लोगों को दिखता है जो कि Assassins की फैमिली से ही बिलोंग करते थे। ये सभी लोग इसको बताते हैं कि वही इंसान है जो Apple of Eden का अकेला रखवाला है। तब इन सब लोगों को मिलकर एप्पल को गलत हाथों में जाने से रोकना होगा। इसके बाद हम देखते हैं Dr.Sophia के फादर कैल को दोबारा से animus के जरिए पास में भेजने का बोलते हैं। जैसे कि टेम्पल फाउंडेशन की हेड ने इन लोगों को बताया था कि इनके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन यहाँ पर Dr.Sophia ऐसा करने से अपने फादर को रोकती है क्योंकि कैल की बॉडी पर इस बात का बहुत ही बुरा असर पड़ सकता है, इवन कि ऐसा करने से वो मर भी सकता है। लेकिन यहाँ पर Dr.Sophia के फादर उसको ऐसा ही करने पर मजबूर करते हैं। उसके रूम से ज़बरदस्ती लाया जाता है, एलिमेंट के लिए तैयार किया जाता है। कल की कंडीशन बिल्कुल ऐसी नहीं थी कि वो दोबारा से एनिमल्स के ज़रिए पास में जा सके, लेकिन वो फिर भी अपने पास से कनेक्ट हो जाता है। और यहाँ पर कैल के पास में हमें दिखाया जाता है कि Aguilar और उसके एक साथी को Templars ने बंदी बना लिया है और अब इन दोनों को पूरी किंगडम के सामने जला दिया जाएगा। लेकिन ये लोग यहाँ पर हिम्मत नहीं हारते। Templars के कारण इनको मौत की सज़ा सुनाने के लिए एक फंदे पर चढ़ा दिया था, लेकिन यहाँ पर Aguilar छुपने की कोशिश करता कामयाब भी हो जाता है और इसी के साथ साथ वो अपने साथियों को भी छुड़वा लेता है। इनके लिए यहाँ से भागना इतना भी आसान नहीं था क्योंकि इनके आगे पीछे पूरे Templars की फौज पड़ गई थी, लेकिन जैसे तैसे करके ये लोग इस फौज से फाइट करते हैं और यहाँ से अपना पीछा छुड़वा लेते हैं और भाग जाते हैं। इसके बाद दोबारा से हमें प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि Cal का कनेक्शन animus से टूट जाता है और वो नीचे गिर जाता है। हम यहाँ पर देखते हैं कि Cal की कंडीशन बहुत ज़्यादा बिगड़ रही थी और उसकी बॉडी भी पैरालाइज होने वाली थी, लेकिन ये पैरालिसिस टेम्पररी रहता है। यहाँ पर Dr.Sophia बहुत ज़्यादा जल्दी Cal को क्योर कर लेती हैं। अब ये सब कुछ यहाँ पर Cal को बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा था, क्योंकि अगर ऐसा ही सब कुछ चलता रहा तो वो बहुत जल्दी मारा जाएगा। यहाँ पर Dr.Sophia Cal को समझाती हैं कि अगर वो अपने पूरी पावर से animus से कनेक्ट होकर अपने पास में जाएगा तो उसको कुछ भी नहीं होगा। हमें यहाँ पर यह भी बताया जाता है कि Dr.Sophia के फादर एलन के पास बिल्कुल टाइम नहीं था और वो Cal को रेडी करने के लिए अपने फादर के, के पास ले जाती है, जो इसी रिसर्च सेंटर में काम किया करते थे। हमें यहाँ पर यह भी बताया जाता है कि Cal अपने फादर से बहुत ज़्यादा नफरत करता था, क्योंकि उसके फादर ने उसकी मदर को उसके आंखों के सामने ही मार दिया था। और यहाँ पर Dr.Sophia के फादर Cal को रेडी करने के लिए उसके फादर के पास ले जाते हैं, जो कि इसी रिसर्च सर्टी में दिखाया जाता है। Cal अपने फादर से बहुत ज़्यादा नफरत करता था। अब Cal अपने फादर से मिलता है और उसके हाथों में एक ब्लेड रहती है और यहाँ पर वो अपने फादर को मारने ही वाला था, लेकिन वो रुक जाता है और उसके फादर Cal को बताते हैं कि उन्होंने उसकी मदर को इसलिए मारा था कि ताकि वो लोग उन सबको Templar से बचा सकें। वो Cal से कहते हैं कि अगर वो चाहता है तो वो बेशक मुझे मार दे, लेकिन दोबारा से उस मशीन से कनेक्ट ना हो जो तुम्हें पास के बारे में बता सकती है, क्योंकि इससे Templars को Apple of Eden की लोकेशन के बारे में पता चल जाएगा और इन लोगों की ब्रदरहुड तबाह हो जाएगी। Cal अपने फादर की बातों पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं करता। अब वो अपने मर्जी से एलिमेंट से कनेक्ट होकर अपने पास में जाने का डिसाइड करता है, ताकि वो Templars को Apple of Eden की लोकेशन के बारे में बताकर असासन ब्रदरहुड को डिस्ट्रॉय कर सके। अब ये कहकर उस एनिमल मशीन से कनेक्ट होने जा ही रहा होता है तभी वहाँ पर और जो असासिन के दूसरे मेंबर्स थे, वो इस पर अटैक कर देते हैं, ताकि कैल यहाँ पर मर जाए और Apple of Eden एक राज ही रहे। और तभी वहाँ पर Templars के गार्ड आ जाते हैं और कैल को बचा लेते हैं। लेकिन इसके बाद कैल दोबारा से एनिमल मशीन से कनेक्ट होकर दोबारा से अपने पास में जाता है। वो देखता है Templars ने सुल्तान किंग के बेटे के बदले Apple of Eden की डिमांड की थी और वो सुल्तान को ये बताते हैं कि अब कोई भी असासन उसकी हिफाजत के लिए नहीं आएगा। अब सुल्तान वहाँ पर Templars को Apple of Eden के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर Aguilar और उसके साथी आ जाते हैं। वो Templars के सभी साथियों को मारकर सुल्तान के पास आ जाते हैं। यहीं पर Templars का एक हेड और उसका वॉरियर भी रहता है। यहाँ पर इन सब की बहुत ही ज़बरदस्त फाइट होती है और यहाँ पर Aguilar के साथ ही इस फाइट में मारी जाती है। Aguilar यहाँ पर बहुत ज़्यादा दुखी होता है क्योंकि वो उसे पसंद करता था। अब Aguilar यहाँ पर Templars के हेड का जो वॉरियर था उसको भी मार देता है और उसके बाद वो यहाँ पर Apple of Eden लेकर भाग जाता है। लेकिन वो अब जैसे ही आगे जाता है तो वहाँ पर वो एक ब्रिज पर जब पहुँचता है तो वहाँ पर Templars की पूरी फौज थी जो उसको घेर लेती है। तो वो वहाँ पर उस ब्रिज से एक बहुत बड़ी छलांग लगा देता है और यहाँ पर Aguilar मिलिट्री और फोर्स तक पहुँच जाता है और वहाँ पर पहुंचकर वो Apple of Eden एक आदमी को सौंप देता है और उसे इस इसकी हिफाजत करने का बोलता है। और यहाँ पर हमें ये बात पता चलती है कि वो आदमी कोई और नहीं बल्कि ग्रीस ऑफ कोलंबस है और ये भी जहाँ पर कोलंबस दफन है वहाँ पर इन लोगों को Apple of Eden भी मिल जाएगा। यहाँ पर कल एक और विजन देखता है जहाँ पर उसके पास बहुत सारे असासिन आते हैं और उससे बात करते हैं और उन्हीं में से एक लेडी कैल की मदर होती है और वो उसको Apple of Eden की हिफाजत करने का बोलती है। अब क्योंकि ये लोग Assassins है और उनका काम ही यही था कि Apple of Eden को प्रोटेक्ट करना। कल यहाँ पर समझ आता है कि उसके फादर उससे सच बोल रहे थे और तभी यहाँ पर हम देखते हैं कि उसे असासन में ब्रेकर टॉक कर देते हैं। यहाँ पर फाउंडेशन के गार्ड एनिमल्स को पूरी तरह से सील कर देते हैं। अब Sophia अपने फादर के साथ स्पेन रवाना होती है जहाँ पर से वो Apple of Eden को हासिल कर लेती है। यहाँ कल इसको डिसाइड करता है कि वो ऐसा नहीं होने देगा क्योंकि वो भी एक असासिन था। अब वो सभी साथियों के साथ मिलकर गार्ड से फाइट करता है और तभी हमें यहाँ पर एक और बात पता चलती है कि जो Templars फाउंडेशन की हेड थी कि वो Apple of Eden का इस्तेमाल इंसानियत की भलाई के नहीं बल्कि इंसानों के खिलाफ इस्तेमाल करेगी और इस Apple of Eden से ये लोग इंसानियत को अपने काबू में ला सकेंगे। ये बात Dr.Sophia बिल्कुल भी नहीं जानती थी। हम यहाँ पर देखते हैं कि सभी असासिन मिलकर इस फैसिलिटी के सारी गार्ड को मार देते हैं, लेकिन इस पार्ट में इन लोगों के बहुत सारे असासन भी मारे जाते हैं। अब Dr.Sophia और वो लेडी हेड हेलीकॉप्टर में बैठकर वहां से चले जाते हैं। कल उनको रोकने में नाकाम हो जाता है। अब Templars फाउंडेशन ने Apple of Eden को हासिल कर लिया था। वो वहां पर एक प्रोग्राम कर रहे थे, तभी उस प्रोग्राम में असासिन की टीम आ जाती है। कल वहां पर आकर Dr.Sophia को बताता है कि परसों से असासन ही humanity की हिफाजत कर रहे हैं Apple of Eden को प्रोटेक्ट कर कर। और Sophia भी अब इस बात को समझ गई थी कि अगर Apple of Eden Templars के पास रहा तो humanity नहीं बच पाएगी। अब इसीलिए वो Cal की हेल्प करती है, वो उनको अंदर जाने देती है और अब यहाँ पर असासिन की पूरी टीम Templars की टीम को मार देती है और वो सभी असासिन मिलकर Apple of Eden को सिक्योर कर लेते हैं। इसी तरह वो Apple of Eden दोबारा से असासिन के पास आ जाता है और इसी इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। So thanks for watching.